हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Smart 8 Plus phone में आप लोग incoming call flashlight को कैसे इनेबल कर सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Smart 8 Plus phone है और इस फ़ोन में जो है आपको incoming call flashlight को इनेबल करना है। मान लीजिए आपको जो है यहाँ पर से आप लोग अपने फ़ोन को जो है साइलेंट पर रख रहे हो और आपका जो स्क्रीन है वो भी लॉक है, तो क्या आपको कैसे पता चल सकता है गाइस कि आपके फ़ोन में किसी का कॉल आ रहा है? तो अगर आप लोग इन, incoming call flashlight को इनेबल करोगे गाइस तो आपका फ़ोन अगर साइलेंट में भी होगा या आपका फ़ोन लॉक होगा तब भी जो आपके फ़ोन में आपका जो कैमरा flashlight है गाइस वो ब्लिंक होने लगेगा और आपको जो पता चल जाएगा। अगर आपको भी इसको on करना है गाइस, इसको यूज़ करना है, अगर आप लोग भी चाहते हो कि गाइस जितना भी साइलेंट मोड पे हो या स्क्रीन लॉक हो तो आपको पता चले कि किसका कॉल आ रहा है या आपके फ़ोन में कॉल आ रहा है कि नहीं, तो आप लोग incoming call flashlight को इनेबल कर सकते हो। तो कैसे आप लोग इसको इनेबल करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Incoming call flashlight को इनेबल करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है जिससे आप लोग कॉल करते हो। ओपन करने के बाद ऊपर की तरफ आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, तो इस सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही फ्लैश फॉर कॉल्स का एक ऑप्शन मिलेगा सबसे पहले ही, इसको आपको on करना होगा। on करने के लिए हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही ऑप्शन ऑन हो जाएगा और ऑन होते ही आपका जो कैमरा का flashlight है वो कॉन्टीन्यूसली ब्लिंक होने लगेगा जब भी आपका फ़ोन लॉक होगा या साइलेंट में होगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Infinix Smart 8 Plus phone में incoming call flashlight को इनेबल कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।